दोस्तों नमस्कार, मैं Mukesh Pareek अपने YouTube channel Mukesh Pareek learning hub पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज अपने इस वीडियो में मुगल काल के अंदर साहित्य और शिक्षा का विकास किस किस रूप में हुआ उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं मुगलकालीन शिक्षा और साहित्य। मुगल काल के अंदर जो प्राथमिक शिक्षा होती थी वो मकतब में दी जाती थी, जबकि उच्च शिक्षा जो थी वो मदरसों में दी जाती थी। यानी कि मकतब और मदरसे दो शिक्षण संस्थान थे जहां पर मकतब में प्राइमरी एजुकेशन और मदरसों के अंदर उच्च शिक्षा दी जाती थी। मुगल काल में जो शिक्षा का माध्यम था वो था फारसी भाषा, और अकबर के द्वारा फारसी को राजकीय भाषा का दर्जा दिया गया था, जबकि अकबर जो था स्वयं अनपढ़ मुगल शासक था। एकमात्र अनपढ़ मुगल शासक था वो था अकबर। इसके अलावा दिल्ली के अंदर एक मदरसे की स्थापना की गई थी, मदरसा ए बेगम, जो कि हुमायूं के सहयोग से महम अनंगा के द्वारा स्थापित किया गया था। मुगल काल के अंदर न्यायिक शिक्षा के लिए फरहंगी महल जो कि लखनऊ में स्थित है, जबकि सियालकोट नामक जो जगह है वो व्याकरण शिक्षा के लिए प्रसिद्ध थी। इसके अलावा मुगल काल के अंदर कुछ उपाधियां दी जाती थी, जैसे आमिल, फाजिल और काबिल। आमिल जो उपाधि थी, अगर किसी व्यक्ति के द्वारा धार्मिक शिक्षा के अंदर उसने ज्ञान प्राप्त कर लिया हो तो उस व्यक्ति को आमिल कहा जाता था, जबकि तर्क व दर्शन शास्त्र में ज्ञान प्राप्त व्यक्ति को फाजिल, और जिसको साहित्य शिक्षा का ज्ञान था उस व्यक्ति को काबिल कह के बुलाया जाता था, यानी कि उनकी उपाधियां थी। आगे अपने ग्रंथ की बात करें तुजुक के बाबरी, जो कि तुर्की भाषा में लिखी गई थी, ये खुद बाबर के द्वारा लिखी गई थी और ये बाबर की आत्मकथा थी तुजुक के <clears throat> बाबरी। इसके अलावा एक आप सब ध्यान रखना, मुबैयान। मुबैयान ये बाबर की एक नवी नवी नवीन या फिर अपने कह सकते हैं नई काव्य शैली थी जो कि पद में थी, इसको कहा जाता है मुबैयान। नेक्स्ट जो है खुलासत उल अखबार, इसे मुस्लिम जगत का इतिहास कहा जाता है, यानी कि इस अखबार में या इस ग्रंथ में मुस्लिम जगत का इतिहास पूरा का पूरा लिखा गया है। हुमायूंनामा जो थी वो फारसी भाषा में लिखी गई है, जैसे तुजुक के बाबरी तुर्की भाषा में है। ध्यान रखना, हुमायूंनामा गुलबदन बेगम के द्वारा लिखी गई थी फारसी भाषा के अंदर।
इसके बाद तज़किरातुल उल वाकियात, या इसी को कहते हैं दूसरा नाम इसका तारीख ए हुमायूनी, ये जौहर आफ्ताबी के द्वारा लिखी गई थी, जो कि हुमायूं के जीवन के उतार चढ़ाव से संबंधित ग्रंथ है। <clears throat> फिर आता है अखबार उल अख्यार, जिसे अबुल हक के द्वारा लिखा गया था, जिसमें भारत के सूफी संतों की जीवनी के बारे में बताया गया है। <clears throat> फिर आता है अकबरनामा, जिसे अबुल फजल के द्वारा लिखा गया था। इसके कुल तीन भाग हैं और इसका तीसरा भाग है वो कहलाता है आईने अकबरी। और इसी आईने अकबरी की पांचवीं जिल्द के अंदर, यानी कि इसका पार्ट है कुछ, जिसकी पांचवीं जिल्द में अबुल फजल की आत्मकथा है। और इस अकबरनामा की जो भाषा है वो है फारसी भाषा। फिर आता है एक अनुवाद विभाग, जो कि अकबर के समय बनाया गया था, जिसका अध्यक्ष फैजी को बनाया गया था, जो कि अकबर के काल का सर्वश्रेष्ठ कवि था। और इसी अनुवाद विभाग के द्वारा महाभारत, जो कि संस्कृत भाषा में लिखी गई थी, उसका फारसी भाषा में अनुवाद करवाया गया था, वो करवाया गया था रज़मनामा नाम से। और इस रज़मनामा का जो शाब्दिक अर्थ होता है, मीनिंग, वो होता है युद्धों की पुस्तक। इसको ध्यान रखना आप, रज़मनामा का मीनिंग क्या होता है, युद्धों की पुस्तक। इसके अलावा यहीं पर एक इम्पोर्टेंट फैक्ट है, वो ध्यान रखना कि जो रामायण का फारसी अनुवाद है वो बदायूनी के द्वारा करवाया गया था, जबकि महाभारत का फारसी में अनुवाद अकबर के द्वारा करवाया गया था। इसके अलावा कुछ और भी ग्रंथ हैं, जैसे भागवत पुराण का जो अनुवाद किया गया था वो टोडरमल ने किया था, भगवत गीता का दारा शिकोह ने, पंचतंत्र का अबुल फजल ने किस नाम से अनवार ए सुहेली, कलीला दमना का अबुल फजल ने किस नाम से I R A Danish नाम से अबुल फजल ने इसका अनुवाद किया था। आप इन दोनों का जरूर ध्यान रखना, पंचतंत्र का अनवार ए सुहेली, कलीला दमना का I R A Danish. इसके अलावा अपने अन्य महत्वपूर्ण रचनाओं की बात करें तो आती है मुंतवर वाब उत तवारीख, जो कि बदायूनी, जिसका पूरा नाम था अब्दुल कादिर बदायूनी ने लिखी थी। तुजुक ए जहांगीरी, ये जहांगीर के द्वारा लिखी गई थी, फारसी भाषा में ये जहांगीर की आत्मकथा है। कहते हैं कि सबसे पहले बारह वर्ष तक इसको जहांगीर ने खुद ने लिखा था और कहते हैं कि इस तुजुक ए जहांगीरी को अंतिम रूप से जिस व्यक्ति ने पूरा किया था उस व्यक्ति का नाम आता है मौलवी मोहम्मद हादी। फिर जो ग्रंथ आता है रचना मानवी नल ओ दमन, ये ग्रंथ निजा गिजाली के द्वारा लिखा गया था, जो कि अकबर के समय का सर्वश्रेष्ठ कवि माना जाता है। पातशाहनामा जिसको लिखा था मोहम्मद असीन कजविनी, ये शाहजहाँ का सरकारी इतिहासकार था। फिर आता है पद्मावत ग्रंथ, जो कि शेरशाह सूरी के दरबारी कवि मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा 1540 के अंदर अवधी भाषा के अंदर लिखा गया था। रामचरितमानस अकबर के समय तुलसीदास ने अवधी भाषा में लिखी थी और जहांगीर के समय सूरसागर ग्रंथ सूरदास के द्वारा लिखा गया था। इसके अलावा मुगल काल के अंदर कुछ अन्य जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो आते हैं। एक शब्द आता है, टर्म आती है चतुष्पदी या फिर चौतारी। ये जो मुगलों के समय जो हिंदू उच्च शिक्षण संस्थान थे उनको कहा जाता था चतुष्पदी या फिर चौतारी। एक टर्म आती है पगड़ी बांधना या फिर दस्तरबंदी। ये एक समारोह होता था जो मुस्लिम शिक्षण केंद्र जितने भी होते थे शिक्षा केंद्र, वहाँ पर शिक्षा जब कंप्लीट हो जाती थी तो उस शिक्षा के पूर्ण होने के बाद एक फंक्शन या समारोह आयोजित किया जाता था, जिसे कहते हैं पगड़ी बांधना या फिर दस्तरबंदी। इसके अलावा एक उपाधि आती है, <clears throat> फैजी को उपाधि दी गई थी मलिक उस सोहरा, या जिसका मतलब होता है कबीरास, ये अकबर के द्वारा दी गई थी। जबकि एक व्यक्ति आता है तालिक अमूली, जिसको जहांगीर ने राजकवि का पद दिया था। फैजी की उपाधि आती है कबीरास या फिर मलिक उस सोहरा, जबकि तालिक अमूली को जहांगीर के द्वारा राजकवि का पद दिया गया था। तो ये थे मुगल काल के अंदर शिक्षा और साहित्य के संदर्भ में महत्वपूर्ण तथ्य जिनको आपने डिस्कस किया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you.